Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोग यहां पर NCERT Geography Class-12 की पाठ्यपुस्तक मानव भूगोल के मूल सिद्धांत कवर कर रहे हैं। आज आपका इसी क्रम में अध्याय पांचवा है। यहाँ पर हम प्राथमिक क्रियाओं से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है, आर्थिक क्रियाओं के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। मानव के वो कार्यकलाप जिनसे आय प्राप्त होती है आर्थिक क्रिया कहा जाता है। आर्थिक क्रियाओं को मुख्यतः चार वर्गों में विभाजित किया जाता है, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक एवं चतुर्थ क्रियाएं। आपका पहला वाला कथन सही है। मानव के वो कार्यकलाप जिनसे उसे आय प्राप्त होती है उन्हें आर्थिक क्रिया कहा जाता है। तो आर्थिक क्रियाओं को चार में वर्गों में विभाजित किया गया है। इसमें आपका प्राथमिक वर्ग जो है तो इसमें जो भी क्रियाएं होती हैं वो प्रत्यक्ष रूप से पर्यावरण से संबंधित होती हैं। द्वितीय क्रियाओं में विनिर्माण उद्योग आ जाता है, यानी आपकी जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो द्वितीय क्रिया माना गया है। तृतीय क्रियाएं जो होती हैं वो सेवा क्षेत्र से संबंधित होती हैं, जैसे परिवहन हुआ, बैंकिंग हुआ, ये तृतीय सेक्टर है। चतुर्थ जो क्रियाएं हैं उनमें आपके जो आपके रिसर्च वगैरह है या फिर जो आप विशेषज्ञ हैं, वैज्ञानिक वगैरह हैं, वो चतुर्थ क्रियाओं में आ जाती हैं। तो आपका पहला और दूसरा दोनों ही कथन सही हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है पहले का सी, यानी एक और दो दोनों। दूसरा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है। प्राथमिक क्रियाएं प्रत्यक्ष रूप से पर्यावरण पर निर्भर हैं। द्वितीय क्रियाओं के अंतर्गत परिवहन तथा अन्य क्षेत्र शामिल हैं। देखिए, प्राथमिक क्रियाएं प्रत्यक्ष रूप से पर्यावरण पर निर्भर होती हैं क्योंकि ये पृथ्वी को ये संसाधनों जैसे भूमि है, जल है, वनस्पति है, भवन निर्माण सामग्री है और खनिजों के उपयोग के विषय में ये बतलाती हैं। तो ये आपकी प्राथमिक क्रियाएं हैं। इनके अंतर्गत आखेट आ जाता है, भोजन संग्रह आ जाता है, पशुचारण आ जाता है, मछली पकड़ना है, वनों को काटना है, कृषि और खनन कार्य आ जाते हैं। तो ये सब आपकी प्राथमिक क्रियाएं हैं। द्वितीय क्रियाओं में यानी जो द्वितीय क्रियाएं होती हैं वो प्राथमिक क्रियाओं से निकले हुए उत्पादों को प्रसंस्कृत करती हैं, उनसे नई वस्तुओं का निर्माण करती हैं। तो यहाँ पर जो परिवहन या अन्य क्षेत्र हैं ये तृतीय क्रियाओं के हैं, द्वितीय क्रियाओं के नहीं। तो आपका सेकंड वाला गलत हो जाएगा। केवल पहला वाला कथन सही है, तो आंसर है आपका सेकंड का ए, केवल एक। तीसरा प्रश्न है आपका, आखेट एवं भोजन संग्रह के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है, ये आपको बताना है। पहला है, भोजन संग्रह एवं आखेट प्राचीनतम ज्ञात आर्थिक क्रियाएं हैं। यह कार्य कठोर जलवायु दशाओं में किया जाता है। इस कार्य के लिए बहुत कम पूंजी एवं निम्न स्तरीय तकनीकी ज्ञान की आवश्यकता होती है। इसमें भोजन अधिशेष भी रहता है एवं प्रति व्यक्ति उत्पादकता भी अधिक होती है।
देखिए, आपका पहला वाला कथन सही है। भोजन संग्रह और आखेट जो है ये प्राचीनतम ज्ञात अज्ञात क्रियाएँ हैं, तो आपका पहला वाला कथन सही है। प्राचीन काल के आखेटक जो थे वो पत्थर या लकड़ी के बने औजार और तीर आदि का प्रयोग करके जानवरों का शिकार करते थे। यह कार्य कठोर जलवायु की दशाओं में किया जाता है, यानी कि यहाँ पर ऐसी आदिम प्रजातियाँ रहती हैं, वो जो जलवायु होती है वो कठोर जलवायु होती है। वहाँ पर आप देखेंगे वहाँ पर खेती वगैरह नहीं की जा सकती है, तो वहाँ की जो भी जनजातीय लोग होते हैं वो आखेट या भोजन संग्रह के लिए इस तरह की क्रियाकलापों में संलग्न होते हैं। तो आपका बी वाला कथन यहाँ पर सही है। सी वाला कथन जो है कि यहाँ पर इसमें बहुत कम पूंजी की आवश्यकता होती है, क्योंकि यहाँ पर कोई विशेष आपको हथियार नहीं लेके आने हैं। ऐसा नहीं है कि आपको एक नई टेक्नोलॉजी लेके आनी हो या नई प्रकार के हथियार खरीद के लाने हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपके पास जो मौजूद है, लकड़ी मौजूद है या पत्थर मौजूद है, उन्हें ही आप हथियारों की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर बताया गया कम पूंजी और निम्न स्तरीय तकनीकी ज्ञान की इसमें आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर आपका सी वाला भी सही है। यहाँ पर आपका डी वाला जो कथन है ये गलत है। देखिए, इसमें भोजन अधिशेष रहता है, ये गलत है, क्योंकि इसमें क्या होता है, मान लीजिए किसी दिन तो कोई जानवर मिल गया, मान लीजिए किसी दिन जानवर कोई नहीं मिला। अब किसी दिन क्या है कि कोई जानवर बड़ा सा मिल गया तो पूरा परिवार जो है उसने भरपेट के खाया, और किसी दिन एक छोटा सा जानवर मिला तो हो सकता है जितने भी उसमें उनके समूह में जितने कैंडिडेट हों उनमें से कुछ लोगों का ही पेट भर पाया हो। तो यहाँ पर ये कह नहीं सकते कि भोजन अधिशेष इसमें शेष बचेगा, क्योंकि यहाँ पे कोई किसी प्रकार का उत्पादन नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर कोई किसी प्रकार का नियत उत्पादन नहीं हो रहा है, तो वहाँ पर हम ये बिल्कुल नहीं कह सकते हैं कि यहाँ पर भोजन का अधिशेष भी बचेगा। तो इस वजह से यहाँ पे प्रति व्यक्ति उत्पादकता अधिक नहीं होती है बल्कि कम होती है। रीजन वही है क्योंकि जो शिकार है, शिकार में इनके बस में नहीं है सारी चीज़ें कि शिकार में हर बार की तरह अच्छा शिकार मिल जाएगा जिससे कि पूरा जो इनका समूह है, ग्रुप है, उसका पेट भर जाएगा, ये भी नहीं कह सकते हैं। कभी शिकार हो भी जाएगा, हो सकता है एक दो दिन इन्हें वेट भी करना पड़े। तो यहाँ पर आपका डी वाला जो कथन है ये गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है तीसरे का डी वाला। चौथा प्रश्न है आपका, नीचे दिए गए कथन एवं कारणों पर विचार कीजिए। कथन में कहा गया है विश्व स्तर पर भोजन संग्रहण का अधिक महत्व नहीं है, कारण इन क्रियाओं के द्वारा प्राप्त उत्पाद विश्व बाजार में प्रतिस्पर्धा नहीं कर सकते हैं। देखिए, जो आपकी ये क्रियाएँ हैं, यानी आखेट और भोजन संग्रह वाली क्रियाएँ, खास करके जनजाति जो इलाके हैं, जो जनजातियाँ हैं, वो आज भी इन्हीं पर निर्भर हैं। तो उनमें से कुछ जनजातियाँ जो कि शहरों से जुड़ गई हैं, नगरों से जुड़ गई हैं, नगरों के संपर्क में आ गई हैं, आपके भारत में ही ऐसी बहुत सारी जनजातियाँ हैं, तो वो क्या करते हैं, वनों के उत्पाद वगैरह हैं या पशुओं से प्राप्त होने वाले उत्पाद हैं, उनको इकट्ठा करते हैं और जो निकटवर्ती बाजार होता है वहाँ पर वो उन्हें बेच देते हैं और उससे जो आय अर्जित होती है तो उस बाजार से जो भी उन्हें सामान चाहिए होता है वहाँ से वो ले आते हैं। लेकिन चूँकि ये उत्पाद इतने ज़्यादा प्रसंस्कृत नहीं होते, इतने ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के नहीं होते हैं, जिससे कि ये विदेशी लेवल पर या कह सकते हैं अच्छी कंपनी लेवल पर कोई भी कंपनी प्रोडक्ट बनाती है उससे प्रतिस्पर्धा कर पाएँ, इस लेवल के नहीं होते हैं, तो इसलिए इनको बहुत ज़्यादा महत्व ही नहीं दिया जाता है। तो यहाँ पर आपका कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है, विश्व स्तर पर भोजन संग्रहण का अधिक महत्व नहीं है, कारण यही है कि इन क्रियाओं के द्वारा प्राप्त उत्पाद विश्व बाजार में प्रतिस्पर्धा नहीं कर सकते हैं। यानी यहाँ पर आपका कथन और कारण दोनों ही सही है, तो आपका सही आंसर है चौथे का ए, यानी ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है।
पांचवा प्रश्न है आपका, पशुचारण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही नहीं है। चलवासी पशुचारण के अंतर्गत पशुचारक ऋतु प्रवास करते हैं। वाणिज्य पशुधन पालन के अंतर्गत केवल एक ही प्रकार के पशु पाले जाते हैं। चलवासी पशुचारण वाणिज्य पशुधन की अपेक्षा अधिक व्यवस्थित और पूंजी प्रधान है। चलवासी पशुचारण एक प्राचीन जीवन निर्वाह व्यवसाय रहा है, जिसमें पशुचारक अपने भोजन, वस्त्र, शरण, औजार और यातायात के लिए पशुओं पर ही निर्भर रहता है। ये अपने पालतू पशुओं के साथ पानी और चरागाह की उपलब्धता और गुणवत्ता के अनुसार एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होते रहते थे। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन सही है। सेकंड वाला जो कथन है आपका, ये बिल्कुल सही है। वाणिज्य पशुधन की अगर बात करें तो वाणिज्य पशुधन के अंतर्गत केवल एक प्रकार के ही पशु पाले जाते हैं। तीसरा वाला कथन जो है ये गलत है। देखिए, चलवासी पशुचारण नहीं बल्कि वाणिज्य पशुधन जो होता है वो चलवासी पशुचारण की तुलना में अधिक व्यवस्थित और पूंजी प्रधान है। तो आपका तीसरा वाला जो कथन है ये गलत हो जाएगा। यहाँ पर पूछा गया है कौन सा कथन आपका सही नहीं है, केवल थर्ड वाला, यानी आंसर है पांचवें का बी, केवल थर्ड वाला कथन सही नहीं है। छठवां प्रश्न है आपका, विभिन्न जलवायु दशाओं में रहने वाले लोगों और उनके द्वारा पाले जाने वाले पशुओं के संदर्भ में सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। सूची एक में यहाँ पे स्थान दिए हुए हैं और सूची दो में उन स्थानों पर जो पशु पाले जाते हैं वो दिए हुए हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं उष्णकटिबंधीय अफ्रीका की। देखिए, उष्णकटिबंधीय अफ्रीका में जो है गाय और बैल पाले जाते हैं। इसके बाद बात कर लेते हैं आपके एशिया के मरुस्थलों की। तो एशिया के मरुस्थलों में भेड़, बकरी और ऊंट आदि पाले जाते हैं। तो एशिया के मरुस्थलों में भेड़, बकरी और ऊंट आदि आदि आपको देखने को मिलेंगे। फिर बात कर लेते हैं एंडीज के पर्वतीय भागों की। देखिए, एंडीज के पर्वतीय भागों में लामा पाला जाता है। आगे आपका जो है उत्तरी ध्रुवीय क्षेत्र, उत्तरी ध्रुवीय क्षेत्र में रेंडियर का प्रयोग किया जाता है। जिस तरह से एंडीज के पर्वतीय क्षेत्रों में लामा पाला जाता है, उसी तरह से तिब्बत वाले रीजन में, आपका जो तिब्बत वाला रीजन है, तिब्बत में यहाँ पर याक पाला जाता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है छठवें का सी वाला, यानी कि ए का चौथा, बी का तीसरा, सी का दूसरा और डी का पहला। तो आंसर है यहाँ पर छठवें का सी। सातवां प्रश्न है आपका, नए चरागाहों की खोज में पशुचारकों द्वारा किए जाने वाले ऋतु प्रवास के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है, ये आपको बताना है। ये गर्मियों में पर्वतीय भाग से मैदानी चरागाह की ओर और शीत में मैदानी भाग से पर्वतीय चरागाहों की ओर प्रवास करते हैं। भारत में हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों में गुज्जर, बकरवाल, गद्दी एवं भूटिया लोगों के समूह ऋतु प्रवास करते हैं।
देखिए, आपका पहला वाला कथन सही नहीं है, क्योंकि उसका रीजन अभी मैंने आपको बताया था। गर्मियों में क्या होता है, गर्मियों में जो मैदानी इलाके होते हैं, यहाँ पे जब भयंकर गर्मी पड़ती है तो उस समय यहाँ पर घास की कमी हो जाती है। तो उस समय क्या होता है, उस समय पर्वतों पर जो बर्फ होती है पिघलने लगती है, और बर्फ पिघलने की वजह से पर्वतीय क्षेत्रों में अच्छी खासी घास उगाती है। तो गर्मियों में क्या करते हैं, गर्मियों में ये लोग मैदान से पर्वतों में चले जाते हैं। वहीं शीत ऋतु स्टार्ट होती है, सर्दियां आती हैं, तो सर्दियों में पर्वतीय इलाकों में बर्फ पड़ने लगती है और वहाँ पे घास के मैदान लगभग खत्म से हो जाते हैं उस समय। तो ये लोग उस समय क्या करते हैं, ये मैदानी भागों की ओर चले आते हैं। तो आपका यहाँ पर पहला वाला कथन गलत है, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है गर्मियों में पर्वतीय भाग से मैदानी चरागाह की ओर और शीत में मैदानी भाग से पर्वतीय की ओर, तो जो कि गलत है। सेकंड वाला जो कथन है आपका, ये बिल्कुल सही है। भारत में हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों में गुज्जर, बकरवाल, गद्दी और भूटिया लोगों के समूह ग्रीष्मकाल में मैदानी क्षेत्रों से पर्वतीय क्षेत्रों में चले जाते हैं और शीतकाल में पर्वतीय क्षेत्रों से मैदानी क्षेत्रों में आ जाते हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन सही है। तो आपका पूछा गया है कौन सा कथन सही नहीं है, यहाँ पर आपका केवल पहला वाला कथन सही नहीं है, तो आंसर है सातवें का ए। आठवां प्रश्न है आपका, निम्न में से कौन सा या कौन से कारण चलवासी पशुचारकों की संख्या घटने के लिए उत्तरदायी हैं या हैं? राजनीतिक सीमाओं का अधिरोपण, कई देशों द्वारा नई बस्तियों की योजना बनाना। देखिए यहाँ पर पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। आपने देखा होगा, आपने सुना भी होगा न्यूज वगैरह में, कई बार क्या होता है कि आपका पीओके वाली जो सीमा है, बॉर्डर है पाकिस्तान के साथ, तो उसमें देखा होगा कई बार पशुचारक, कई बार इंडिया के होते हैं, पाकिस्तान साइड के भी होते हैं, तो गलती से वो लोग बॉर्डर क्रॉस कराते हैं, तो उन्हें आर्मी पकड़ लेती है या बीएसएफ पकड़ लेती है, तो वो फिर न्यूज वगैरह में आते हैं। तो जो राजनीतिक सीमाएं बनी हैं उसकी वजह से कहीं ना कहीं इन लोगों के लिए जो भूमि है वो सीमित हो गई है। इसके अलावा कई देशों ने जो मैदानी इलाके थे वहां पर बस्तियां बनाना स्टार्ट कर दिया, तो बस्तियां बनाने की वजह से वहां पर घास के मैदान खत्म हो गए। तो कहीं ना कहीं इस वजह से, इन दोनों कारणों की वजह से चलवासी पशुचारकों की संख्या घट रही है और ये उनके लिए उत्तरदायी कारण है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है आठवें का सी वाला, एक और दो दोनों। नौवां प्रश्न है आपका, वाणिज्य पशुधन पालन के संबंध में नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा सही नहीं है, ये आपको बताना है। यह फार्म विशाल क्षेत्र पर फैले होते हैं एवं संपूर्ण क्षेत्र को छोटी छोटी इकाइयों में विभाजित कर दिया जाता है। वाणिज्य पशुधन पालन में पशुओं की संख्या भी चरागाह की वहन क्षमता के अनुसार रखी जाती है। यह एक विशिष्ट गतिविधि है जिसमें विविध प्रकार के पशु एक साथ पाले जाते हैं। इसमें मुख्य ध्यान पशुओं के प्रजनन, जन्निक सुधार, बीमारियों पर नियंत्रण एवं उनके स्वास्थ्य पर दिया जाता है। देखिए यहाँ पर अगर बात करें वाणिज्य पशुधन की, तो जैसा कि अभी आपको बताया है, चलवासी पशुचारण की अपेक्षा जो वाणिज्य पशुधन है ये पालन अधिक व्यवस्थित और पूंजी प्रधान होता है। ये जो फार्म होते हैं ये विशाल क्षेत्र पर फैले होते हैं और संपूर्ण क्षेत्र को छोटी छोटी इकाइयों में विभाजित कर दिया जाता है। चराई को नियंत्रित करने के लिए इन्हें बाड़ लगाकर एक दूसरे से अलग कर दिया जाता है। जब चराई की वजह से एक छोटे क्षेत्र की घास समाप्त हो जाती है तब पशुओं को दूसरे क्षेत्र में ट्रांसफर कर दिया जाता है, स्थानांतरित कर दिया जाता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है।
इसके अलावा यहाँ पर जो वाणिज्य आपके पशुधन पालन है, यहाँ पर पशुओं की संख्या भी सीमित रखी जाती है, यानी इतने ही पशु रखे जाएंगे जितनी उनके लिए घास उपलब्ध है। तीसरा वाला जो कथन है ये आपका सही नहीं है। देखिए वाणिज्य पशुधन पालन में केवल एक प्रकार के पशु पाले जाते हैं, एक साथ कई प्रकार की मिश्रित प्रजातियां नहीं पाली जाती हैं, क्योंकि पूरे पूरे फार्म, जैसे आपने सुना होगा पोल्ट्री फार्म है, सुअर के फार्म है, या फिर बीफ जो एक्सपोर्ट वाली कंपनियां हैं उनके केवल गाय के ही फार्म हैं, गाय या बैल के ही फार्म है, या फिर जो भैंस वगैरह के यानी दुग्ध उत्पादन करते हैं तो उनके केवल भैंस वगैरह का ही फार्म है। तो क्या यहाँ पर केवल एक प्रकार के पशु पाले जाते हैं। तो यहाँ पर आपका सी वाला जो कथन हो जाएगा ये गलत हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर आप ये देखेंगे ये एक विशिष्ट गतिविधि है और इसमें केवल एक ही प्रकार के पशु पाले जाते हैं, जिनमें प्रमुख पशुओं में आपको भेड़, बकरी, गाय, बैल और घोड़े देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर आपका सी वाला कथन जो है ये गलत हो जाएगा। डी वाला कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है। इसमें मुख्य ध्यान पशुओं के प्रजनन पर, जनिक सुधार पर, बीमारियों पर नियंत्रण और उनके स्वास्थ्य पर दिया जाता है, क्योंकि ये कॉमर्शियल यूज के लिए पाले जा रहे हैं, क्योंकि इनसे इन्हें मांस, खाल, ऊन इत्यादि प्राप्त होती है। इस वजह से इनकी ये सब जो पशुओं का प्रजनन है, जनिक सुधार है, बीमारियों पर नियंत्रण है और उनके स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दिया जाता है। यहाँ पर आपका सी वाला कथन गलत है, तो आंसर है आपका नौवें का सी। दसवां प्रश्न है आपका, कृषि की प्रमुख प्रणालियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। निर्वाह कृषि में कृषि क्षेत्र में रहने वाले लोग पूर्णतः कृषि से होने वाली आय पर निर्भर नहीं रहते हैं। आदिकालीन निर्वाह कृषि शीतोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में की जाती है। आदिकालीन निर्वाह कृषि को स्थानांतरित कृषि या कर्तन एवं दहन कृषि भी कहा जाता है। देखिए निर्वाह कृषि में कृषि क्षेत्र में रहने वाले लोग पूरी तरह से एग्रीकल्चर से, इसी एग्रीकल्चर से होने वाली आमदनी पर ही निर्भर करते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। ये जो लोग हैं ये स्थानीय उत्पादों का संपूर्ण या फिर लगभग पूरा उपयोग करते हैं। तो आपकी जो प्रणाली, इस प्रकार की कृषि प्रणाली है निर्वाह कृषि वाली, इसको दो भागों में डिवाइड किया गया है। इसमें एक आ जाता है आदिकालीन निर्वाह कृषि और दूसरी आ जाती है गहन निर्वाह कृषि। जो आपकी आदिकालीन निर्वाह कृषि है ये बताया गया शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में की जाती है, जो कि गलत है। ये शीतोष्ण कटिबंध में नहीं बल्कि ये उष्ण कटिबंधीय जो क्षेत्र होते हैं उनमें की जाती है। यहाँ पर इसके जो क्षेत्र हैं, इसके क्षेत्रों में आपका अफ्रीका है, दक्षिण और मध्य अमेरिका है और एशिया का दक्षिण पूर्वी एशिया का भाग है, जहां पर आपकी इस प्रकार की आदिकालीन निर्वाह कृषि की जाती है। तीसरा वाला जो कथन है आपका बिल्कुल सही है। आदिकालीन निर्वाह कृषि को स्थानांतरित कृषि या कर्तन एवं दहन कृषि भी कहा जाता है, जिसको आप अपने भारत में जूम खेती के नाम से जाना जानते हैं। तो यहां पर आपका सही आंसर है दसवें का बी वाला, यानी केवल थर्ड। ग्यारहवां प्रश्न है आपका, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में स्थानांतरित कृषि के अलग अलग नामों के संबंध में कौन सा या कौन से युग्म सही सुमेलित है? भारत के उत्तर पूर्वी राज्य, जूमिंग, मलेशिया व इंडोनेशिया, लादांग, मध्य अमेरिका एवं मैक्सिको, मिल्पा।
उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में जो आपकी स्थानांतरित कृषि है, इसको अलग अलग नामों से जाना जाता है। भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में से जूमिंग, तो आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। मध्य अमेरिका और मैक्सिको में इसको मिल्पा, आपका थर्ड वाला जो जो ये भी सही है। और मलेशिया और इंडोनेशिया में इसको लादांग कहा जाता है, तो आपका सेकंड वाला भी सही है। यानी यहाँ पर आपके सभी युग्म सही सुमेलित हैं, तो आपका सही आंसर है ग्यारह का डी, एक दो और तीन। बारहवां प्रश्न है आपका, गहन निर्वाह कृषि निम्नलिखित में से विश्व के किस क्षेत्र में की जाती है? एशिया के घने बसे देशों में, उच्च अक्षांशों में, भूमध्य सागरीय क्षेत्रों में, दक्षिणी अमेरिका और मैक्सिको के क्षेत्रों में। गहन निर्वाह कृषि जो है ये आपकी एशिया के घने बसे देशों में की जाती है। गहन निर्वाह कृषि भी दो प्रकार से की है, एक तो इसमें चावल प्रधान गहन निर्वाह कृषि आ जाती है और दूसरी आ जाती है चावल रहित गहन निर्वाह कृषि। तो ये एशिया के घने बसे देशों में की जाती है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है बारह का ए वाला। तेरहवां प्रश्न है आपका, गहन निर्वाह कृषि के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है। इसमें भूमि का गहन उपयोग होता है एवं यंत्रों की अपेक्षा मानव श्रम का अधिक महत्व है। अगला है, इस कृषि में प्रति इकाई उत्पादन अधिक होता है परंतु प्रति कृषक उत्पादन कम होता है। देखिए ये जो आपकी गहन निर्वाह कृषि है ये अधिक जनसंख्या घनत्व की वजह से यहाँ पर खेतों का आकार छोटा होता है और कृषि कार्य में कृषक का संपूर्ण परिवार लगा होता है। तो ये जो कृषि है ये कृषि किसी प्रकार के यंत्रों वगैरह से नहीं की जाती है, बल्कि यहाँ पे मानव श्रम का इसमें अधिक महत्व है। तो आपका पहला वाला कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है। क्योंकि यहाँ पर कृषक का पूरा परिवार संलग्न होता है और कृषक अपनी जमीन पर एक बार से ज्यादा फसल उगाता है, यानी एक साल में लगभग दो से तीन फसलें ये प्राप्त करता है। तो इस वजह से यहाँ पर प्रति इकाई उत्पादन अधिक होता है। क्योंकि यहाँ पर इसका पूरा परिवार इसमें काम करता है, तो अगर हम प्रति कृषक यहाँ पे काउंट करें, उसका पूरा फैमिली भी इसमें काम कर रही थी और उसके हिसाब से काउंट करें तो प्रति कृषक इसमें उत्पादन कम है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है। यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही सही है, तो आपका सही आंसर है तेरह का सी, एक और दो दोनों। चौदहवां प्रश्न है आपका, रोपड़ कृषि के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है, ये आपको बताना है। पहला है, यूरोपीय उपनिवेशों ने अपने अधीन उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में चाय, कॉफी, कोको, रबड़, कपास, गन्ना, केले एवं अनानास की पौध लगाई। इसमें कृषि क्षेत्र का आकार कम विस्तृत होता है। इसमें अधिक पूंजी, निवेश, उच्च प्रबंध एवं तकनीकी आधार एवं वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग किया जाता है। यह एक फसली कृषि है जिसमें किसी एक फसल के उत्पादन पर ही संकेंद्रण किया जाता है। देखिए आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यूरोपीय लोगों ने विश्व के अनेक भागों का औपनिवेशीकरण किया और कृषि के कुछ अन्य रूपों की शुरुआत की। तो इनमें आपका रोपड़ कृषि जो है ये एक बृहद लाभोन्मुखी प्रणाली ये साबित हुई। तो यूरोपीय उपनिवेशों ने अपने अधीन जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र हैं इसमें चाय, कॉफी, कोको, रबड़, कपास, गन्ना, केले और अनानास की पौध लगाई। तो आपका पहला वाला यहाँ पर ए वाला कथन बिल्कुल सही है।
बी वाला जो कथन है ये आपका गलत है। देखिए, इस कृषि की प्रमुख विशेषता ये है, इसमें जो कृषि क्षेत्रों का आकार होता है वो कम विस्तृत नहीं होता है, बल्कि वो बहुत विस्तृत होता है, लंबे चौड़े यहाँ पर होते हैं खेत। तो यहाँ पर आपका बी वाला जो है ये गलत हो जाएगा। इसमें अधिक पूंजी, निवेश और उच्च प्रबंध, तकनीकी आधार और वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर आपका सी वाला कथन यहाँ पर सही है। यह एक एक फसली कृषि है, इसमें किसी एक फसल के उत्पादन पर ही संकेंद्रण किया जाता है। तो यहाँ पर आपका डी वाला कथन भी सही है। यहाँ पर आपका केवल गलत वाला जो आंसर है वो चौदह का बी वाला है। पंद्रहवां प्रश्न है आपका, भारत एवं लंका में चाय के बाग, मलेशिया में रबड़ के बाग किसने विकसित करवाई? फ्रांस वासियों ने, अमेरिका वासियों ने, हॉलैंड वासियों ने, ब्रिटेन वासियों ने। देखिए, ब्रिटेन वासियों ने भारत और लंका में चाय के बाग, मलेशिया में रबड़ के बाग और पश्चिमी द्वीप समूह में गन्ना और केले के बाग विकसित किए। तो यहां पर आपका सही आंसर है पंद्रह का डी वाला। सोलहवां प्रश्न है आपका, निम्न में से किस देश के कॉफी बागानों को फेजेंडा कहा जाता है? ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका, इंडोनेशिया, फिलीपाइंस। ब्राजील में अभी भी कुछ कॉफी के बागान जिन्हें फेजेंडा कहा जाता है उन पर यूरोपियों का नियंत्रण है। तो यहां पर आपका सही आंसर है सोलह का ए वाला। सत्रहवां प्रश्न है आपका, विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहां पर सही नहीं है, यह आपको बताना है। पहला है, यह कृषि मध्य अक्षांशों के आंतरिक अर्धशुष्क प्रदेशों में की जाती है। इसकी मुख्य फसल चावल है। इसमें प्रति एकड़ उत्पादन कम होता है, परंतु प्रति व्यक्ति उत्पादन अधिक होता है। देखिए, पहला वाला कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है। जो आपकी विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि है ये मध्य अक्षांशों के आंतरिक अर्धशुष्क प्रदेशों में इस प्रकार की खेती की जाती है। तो आपका पहला वाला कथन सही है। चावल की खेती के लिए अत्यधिक नमी की और पानी की आवश्यकता है, तो ऑब्वियस सी बात है चावल जो है इस क्षेत्र की फसल नहीं होगी। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला गलत है। यहाँ की जो मुख्य फसल होती है वो आपकी गेहूं होती है, ना कि चावल। तो आपका सेकंड वाला यहाँ पर गलत है। इसके अलावा यहाँ पर अन्य फसलें भी उगाई जाती हैं, जैसे मक्का, जौ, राई, जई भी बोई जाती है। थर्ड वाला जो कथन है आपका, ये कथन यहाँ पर बोला गया है, इसमें प्रति एकड़ उत्पादन कम होता है लेकिन प्रति व्यक्ति उत्पादन अधिक होता है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर गहन कृषि नहीं कर रहे हैं, यानी एक ही जमीन पर कई सारी, यानी कई एक साल में तीन या चार फसलें हम प्राप्त नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम मुख्यतः एक या दो फसलें ही प्राप्त करते हैं, इसलिए यहाँ पर प्रति एकड़ उत्पादन कम हो रहा है लेकिन प्रति व्यक्ति उत्पादन अधिक है, क्योंकि यहाँ पर जनसंख्या भी उतनी ज़्यादा सघन नहीं है। तो यहाँ पर आपका पूछा गया है कौन सा कथन आपका सही नहीं है, तो आंसर है आपका सत्रह का सी, केवल सेकंड वाला कथन आपका सही नहीं है।
अठारहवां प्रश्न है आपका, निम्न में से कौन सा या कौन से क्षेत्र विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि से संबंधित है? यूरेशिया के स्टेपीज मैदान, उत्तरी अमेरिका के प्रेरीज मैदान, अर्जेंटीना के पंपाज मैदान, दक्षिणी अफ्रीका के वेल्स मैदान, न्यूजीलैंड के कैंटरबरी मैदान। देखिए जो आपकी विस्तृत वाणिज्य कृषि है, इसका क्षेत्र यूरेशिया के स्टेपीज, उत्तरी अमेरिका के प्रेरीज, अर्जेंटीना के पंपाज, दक्षिण अफ्रीका के वेल्ड्स, ऑस्ट्रेलिया के डाउन्स और न्यूजीलैंड के कैंटरबरी के मैदान हैं। तो यहाँ पर आपके ये सभी जो क्षेत्र हैं ये आपके विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि के संबंधित हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है अठारह का बी वाला, एक दो तीन चार और पांच। उन्नीसवां प्रश्न है आपका, मिश्रित कृषि के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है, ये आपको बताना है। मिश्रित कृषि विश्व के अल्प विकसित भागों में की जाती है। विस्तृत वाणिज्य के मुख्य क्षेत्र यूरेशिया के स्टेपीज, उत्तरी अमेरिका के प्रेरीज और अर्जेंटीना के पंपास क्षेत्र हैं। चारे की फसलें मिश्रित कृषि की मुख्य घटक हैं। देखिए जो मिश्रित कृषि है ये विश्व के अत्यधिक विकसित भागों में की जाती है, न कि अल्प विकसित में। यानी जो विश्व के अत्यधिक विकसित भाग हैं वहां पर इस प्रकार की खेती की जाती है। तो आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। जैसे आपका उत्तर पश्चिमी यूरोप हुआ, उत्तर अमेरिका का पूर्वी भाग है, यूरेशिया के कुछ भाग हैं और दक्षिणी महाद्वीपों के समशीतोष्ण अक्षांश वाले भाग वो भी इसमें आ जाते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। सेकंड वाला कथन आपका बिल्कुल सही है। विस्तृत वाणिज्य के जो मुख्य क्षेत्र हैं उनमें आपके यूरेशिया के स्टेपीज, उत्तरी अमेरिका के प्रेरीज, अर्जेंटीना के पंपास क्षेत्र, ये सब शामिल हैं। देखिए यहाँ की जो प्रमुख फसलें हैं तो उनमें गेहूं, जौ, राई, जई, मक्का, चारे की फसल और कंदमूल इसमें प्रमुख हैं। थर्ड वाला कथन ये भी सही है, चारे की फसलें मिश्रित कृषि के मुख्य घटक हैं। यहाँ पर फसल उत्पादन और पशुपालन दोनों को समान महत्व दिया जाता है। तो यहाँ पर पूछा गया है कौन सा कथन आपका सही नहीं है, केवल पहला वाला कथन सही नहीं है, तो आंसर है उन्नीस का ए, केवल एक। बीसवां प्रश्न है आपका, डेयरी कृषि के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहां पर सही है, ये आपको बताना है। पहला है, डेयरी कृषि का कार्य नगरीय एवं औद्योगिक केंद्रों के समीप किया जाता है, इसमें गहन श्रम की आवश्यकता नहीं होती है। अगला है, वाणिज्यिक डेयरी कृषि का सबसे बड़ा प्रदेश उत्तरी पश्चिमी यूरोप का क्षेत्र है। आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। डेयरी का जो व्यवसाय है वो खास करके नगरीय और औद्योगिक केंद्रों के समीप किया जाता है, ताकि नगरों में और औद्योगिक केंद्रों के समीप जो भी स्थानीय निवासी रह रहे हैं उनकी दुग्ध की जरूरतों को पूरा किया जा सके। सेकंड वाला जो कथन है ये देखिए ये सही नहीं है। इसमें गहन श्रम की आवश्यकता होती है, पशुओं को चराने, दूध निकालने आदि के कार्यों के लिए वर्ष भर आपको श्रम की आवश्यकता होती है, क्योंकि यहाँ पर फसलों की तरह इनमें कोई अंतराल नहीं होता है, इसमें श्रम श्रम की आवश्यकता ना पड़े। तो यहाँ पर तो लगभग पूरी साल आपको एक समान रूप से श्रम, गहन श्रम करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा।
तीसरा वाला कथन जो है ये बिल्कुल सही है। वाणिज्य डेयरी के तीन प्रमुख क्षेत्र हैं, इनमें सबसे बड़ा क्षेत्र जो है वो उत्तर पश्चिमी यूरोप का क्षेत्र है। इसके अलावा सेकंड नंबर पर कनाडा का आ जाता है और तीसरे क्षेत्र में आपका न्यूजीलैंड आ जाता है। न्यूजीलैंड, दक्षिण पूर्वी ऑस्ट्रेलिया, तस्मानिया वगैरह शामिल है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन भी सही है। यहाँ पर आपका केवल एक और तीन कथन सही है, तो आपका सही आंसर है बीसवें का डी, केवल एक और तीन। इक्कीसवां प्रश्न है आपका, भूमध्य सागरीय कृषि क्षेत्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है, ये आपको बताना है। अंगूर की कृषि भूमध्य सागरीय क्षेत्र की विशेषता है। खट्टे फलों की आपूर्ति करने में यह क्षेत्र महत्वपूर्ण है। देखिए, भूमध्य सागरीय से अभिप्राय यहाँ पर यह है कि जिन जिन क्षेत्रों में भूमध्य सागरीय जलवायु पाई जाती है वहां पर सेम इसी पैटर्न की खेती की जाती है। तो यहाँ पर आप ये देखेंगे कि यहाँ पर अंगूर की कृषि इस क्षेत्र की मुख्य विशेषता है। यहाँ पर अच्छे किस्म के अंगूर उगाए जाते हैं, तो अच्छे किस्म के जो अंगूर हैं उनसे उच्च गुणवत्ता की जो है शराब बनाई जाती है, वाइन बनाई जाती है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर खट्टे फलों की आपूर्ति करने में भी ये क्षेत्र महत्वपूर्ण है। इसके अलावा शीत ऋतु में जब यूरोप और यूएसए में फलों और सब्जियों की मांग होती है तो उस समय इसी क्षेत्र से ये मांग पूरी की जाती है। तो यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही कथन सही है। तो आपका सही आंसर है इक्कीस का सी, यानी एक और दो दोनों। बाईसवां प्रश्न है आपका, ट्रक कृषि के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? प्रदेश जो अनाज उत्पन्न करते हैं, विश्व के मुख्य उत्पादन करने वाले प्रदेश, पशुपालन तथा फसल का उत्पादन, केवल सब्जियों का उत्पादन करने वाले प्रदेश। जिन प्रदेशों में जो कृषक हैं वो केवल सब्जियां पैदा करते हैं वहां पर इसको ट्रक कृषि कहा जाता है। तो आपका सही आंसर है बाईस का डी वाला। ट्रक फार्म और बाजार के मध्य की दूरी जो एक ट्रक रात भर में तय करता है उसी के आधार पर इसका ट्रक कृषि नाम रखा गया है। इस प्रकार की जो खेती है वो उत्तर पश्चिमी यूरोप, संयुक्त राज्य अमेरिका के उत्तर पूर्वी भाग, भूमध्य सागरीय प्रदेश में अधिक विकसित है। तो यहां पर आपका सही आंसर है बाईस का डी वाला। तेईसवां प्रश्न है आपका, कारखाना कृषि के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। इस प्रकार की कृषि पश्चिमी यूरोप और उत्तरी अमेरिका के औद्योगिक क्षेत्रों में की जाती है। इसके अंतर्गत सब्जियों एवं नकदी फसलों की कृषि की जाती है। देखिए, पश्चिमी यूरोप, उत्तरी अमेरिका के औद्योगिक क्षेत्रों में उद्यान कृषि के अलावा कारखाना कृषि भी की जाती है। इसमें पशुधन पाला जाता है, जिसमें विशेषतः गाय, बैल और कुकुर शामिल होते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन सही है, लेकिन सेकंड वाला कथन गलत है, क्योंकि कारखाना कृषि के अंतर्गत क्या क्या इसमें पशु पाले जाते हैं, ना कि सब्जी और नकदी फसलें। तो यहाँ पर आपका केवल पहला वाला कथन सही है, तो आपका सही आंसर है तेईस का ए वाला, केवल एक।
चौबीसवां प्रश्न है आपका, सहकारी कृषि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पहला है, यह कर्तन या दहन कृषि भी कहलाती है। इसमें व्यक्तिगत फार्म अक्षुण्ण रहते हुए सहकारी रूप में कृषि की जाती है। देखिए, आपका पहला वाला जो कथन है ये सही नहीं है, क्योंकि कर्तन और दहन जो कृषि है ये आदिकालीन निर्वाह कृषि या स्थानांतरित जो कृषि होती है उसको कहा जाता है। तो आपका पहला वाला कथन सही नहीं है और पहले वाले कथन का सहकारी कृषि से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। सहकारी कृषि की बात करें तो जब कृषकों का एक समूह अपनी कृषि से अधिक लाभ कमाने के लिए स्वेच्छा से एक सहकारी संस्था बनाकर कृषि कार्य संपन्न करे तो उसे सहकारी कृषि कहते हैं। इसमें व्यक्तिगत फार्म अक्षुण्ण रहते हुए सहकारी रूप में कृषि की जाती है, यानी यहाँ पर व्यक्तिगत फार्म नहीं खोले जाते हैं बल्कि एक पूरा ग्रुप मिलकर काम करता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन सही है, तो आपका सही आंसर है चौबीस का बी वाला, केवल सेकंड। पच्चीसवां प्रश्न है आपका, सामूहिक कृषि के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। इसमें उत्पादन के साधनों का स्वामित्व संपूर्ण समाज एवं सामूहिक श्रम पर आधारित होता है। कृषि का यह प्रकार पूर्व सोवियत संघ में प्रारंभ हुआ था। इस प्रकार की कृषि का आधारभूत सिद्धांत यह होता है कि इसमें उत्पादन के साधनों का स्वामित्व संपूर्ण समाज एवं सामूहिक श्रम पर आधारित होता है। तो आपका पहला वाला कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। कृषि का यह प्रकार पूर्व सोवियत संघ में प्रारंभ हुआ था, जहाँ कृषि की दशा सुधारने और उत्पादन में वृद्धि और आत्मनिर्भरता प्राप्ति के लिए सामूहिक कृषि प्रारंभ की गई। तो यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही सही है। तो आपका सही आंसर है पच्चीस का सी, यानी एक और दो दोनों। छब्बीसवां प्रश्न है आपका, कोल खवोज का संबंध किस प्रकार की कृषि से है? सहकारी कृषि, डेयरी कृषि, मिश्रित कृषि, सामूहिक कृषि। कोल खवोज का संबंध सामूहिक कृषि से है। सोवियत संघ में सामूहिक कृषि को कोल खवोज नाम दिया गया था। तो यहां पर आपका सही आंसर है छब्बीस का डी वाला। सत्ताईसवां प्रश्न है आपका, खनन गतिविधियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है यह आपको बताना है। धरातली खनन को विवृत खनन भी कहा जाता है। यह खनिजों के खनन का सबसे महंगा तरीका है। जब अयस्क धरातल के नीचे गहराई में होता है तब भूमिगत अथवा कूप की खनन विधि का प्रयोग किया जाता है। भूमिगत खनन का तरीका जोखिम भरा है क्योंकि जहरीली गैसें और आग एवं बाढ़ के कारण कई बार दुर्घटनाएं होने का भय रहता है। विकसित अर्थव्यवस्था वाले देश उत्पादन की खनन प्रसंस्करण एवं शोधन कार्य से पीछे हट रहे हैं क्योंकि इसमें श्रमिक लागत अधिक आने लगी है। देखिए, पहला वाला कथन जो है ये गलत है। धरातली खनन को विवृत खनन भी कहा जाता है और ये खनिजों के खनन का सबसे सस्ता तरीका है। सस्ता क्यों है? क्योंकि ये ऊपर का जो सरफेस है उसकी मिट्टी हटाकर ये किया जाता है, यानी इसमें कोई आपको गहराई तक अंदर नहीं जाना है। जो सरफेस है, सरफेस के ऊपर जितनी मिट्टी की परत जमी हुई है उसको हटा दिया जाता है और पूरी जो क्षेत्र है वो ऊपर निकल आता है। तो इसको विपरीत खनन कहा जाता है। ये सबसे सस्ता तरीका माना जाता है।
बी वाला जो कथन है आपका बिल्कुल सही है। जब अयस्क धरातल के नीचे गहराई में होता है या तब भूमिगत अथवा कूप की खनन विधि का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर आपका बी वाला कथन ये सही है और ये महँगा तरीका, सबसे महँगा तरीका यही होता है। जितने अंदर जाते जाएँगे, जितना हम अंदर की ओर जाते जाएँगे, ज़मीन के अंदर खुदाई करते जाएँगे, उतना ही हमारी लागत बढ़ती जाती है। सी वाला जो कथन है आपका ये भी सही है। भूमिगत खनन का तरीका जोखिम भरा है, क्योंकि जहरीली गैस, आग और बाढ़ की वजह से कई बार दुर्घटना होने का भय रहता है और दुर्घटनाएँ हो भी जाती हैं। डी वाला कथन जो है ये भी सही है। जो आपके विकसित अर्थव्यवस्था वाले देश हैं वो उत्पादन की खनन, प्रसंस्करण और शोधन कार्य से पीछे हट रहे हैं, क्योंकि इसमें अधिक लागत अधिक आती है, जबकि विकासशील देश जो हैं अपने विशाल श्रमिक शक्ति के बल पर अपने देशवासियों के ऊँचे रहन सहन को बनाए रखने के लिए खनन कार्य को महत्व दे रहे हैं। तो यहाँ पर आपका डी वाला कथन सही है। यहाँ पर आपका केवल ए वाला कथन गलत है, तो आपका सही आंसर है सत्ताईस का ए वाला। अट्ठाईसवां प्रश्न है आपका, निम्न में से कौन सी रोपड़ फ़सल नहीं है? कॉफी, गन्ना, गेहूँ, रबड़। ये सारे प्रश्न आपके अभ्यास प्रश्नावली से हैं। देखिए यहाँ पर कॉफी, गन्ना, रबड़ ये आपकी रोपड़ फ़सलें हैं, जबकि गेहूँ यहाँ पर एक रोपड़ फ़सल नहीं है। तो सही आंसर है अट्ठाईस का ग वाला। उनतीसवां प्रश्न है आपका, निम्न देशों में से किस देश में सहकारी कृषि का सफल परीक्षण किया गया था? रूस, डेनमार्क, नीदरलैंड, भारत। देखिए डेनमार्क में सहकारी आंदोलन जो है वो ज़्यादा सफल था और डेनमार्क में यह आंदोलन सर्वाधिक सफल रहा है, जहाँ पर व्यावहारिक रूप से प्रत्येक कृषक इस आंदोलन का सदस्य रहा है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है उनतीस का खा वाला। तीसवां प्रश्न है आपका, फूलों की कृषि कहलाती है ट्रक फ़ार्मिंग, कारखाना कृषि, मिश्रित कृषि, पुष्पोत्पादन। देखिए फूलों की कृषि जो है वो पुष्पोत्पादन कहलाती है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है तीस का घा वाला। इकतीसवां प्रश्न है आपका, निम्न में से कौन सी कृषि के प्रकार का विकास यूरोपीय औपनिवेशिक समूहों द्वारा किया गया? कोल खोज, अंगूरोत्पादन, मिश्रित कृषि, रोपड़ कृषि। देखिए यूरोपियों ने रोपड़ कृषि का विकास किया, रोपड़ कृषि जो है वो यूरोपियों की देन है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है इकतीस का घा वाला। बत्तीसवां प्रश्न है आपका, निम्न प्रदेशों में से किसमें विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि नहीं की जाती है? अमेरिका एवं कनाडा के प्रेरी क्षेत्र, अर्जेंटीना के पंपास क्षेत्र, यूरोपीय स्टेपी क्षेत्र, अमेजन बेसिन। देखिए अमेजन बेसिन पूरा वन वाला क्षेत्र है, यानी यहाँ पर मैदानी क्षेत्र नहीं है, यहाँ पर ऐसा नहीं है कि वन नहीं है, पेड़ पौधे ना हो, जबकि ये सभी क्षेत्र क्या है, एकदम घास वाले मैदान टाइप है, यानी बिल्कुल प्लेन मैदान है, यदा कदा यहाँ पर कहीं कहीं वृक्ष हैं, तो इनमें तो आसानी से खेती की जा सकती है, जबकि अमेजन बेसिन पूरा जंगलों से, जंगली जीवों से भरा हुआ है, तो यहाँ पर आपके विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि वाले फार्म नहीं पाए जाते हैं। तो सही आंसर है बत्तीस का घा वाला। तैतीसवां प्रश्न है आपका, निम्न में से किस प्रकार की कृषि में खट्टे रसदार फलों की कृषि की जाती है? बाजारीय सब्ज़ी कृषि, भूमध्य सागरीय कृषि, रोपड़ कृषि, सहकारी कृषि। देखिए जो भूमध्य सागरीय कृषि है वो खट्टे रसदार फलों के लिए फेमस है, तो यहाँ पर आपका सही आंसर है तैतीस का खा वाला।
चौंतीसवां प्रश्न है आपका, निम्न कृषि के प्रकारों में से कौन सा प्रकार कर्तन ध्यान कृषि का प्रकार है? विस्तृत जीवन निर्वाह कृषि, आदिकालीन निर्वाह कृषि, विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि, मिश्रित कृषि। आदिकालीन निर्वाह कृषि को कर्तन और दहन प्रणाली या फिर स्थानांतरित कृषि के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है चौंतीस का ख वाला। पैंतीसवां प्रश्न प्रश्न है अब आपका, निम्न में से कौन सी एकल कृषि नहीं है? डेयरी कृषि, मिश्रित कृषि, रोपड़ कृषि, वाणिज्य अनाज कृषि। जैसा कि आपको नाम से समझ में आ रहा है, मिश्रित कृषि जो है ये एकल कृषि नहीं है, यहाँ पर यानी सिंगल उत्पाद नहीं बोया जाता है, सिंगल उत्पाद पर डिपेंड नहीं रहा जाता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है पैंतीस का खा वाला। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, और आपके मन में कोई क्वेरी या कोई डाउट है तो वो कमेंट करके हमें जरूर बताएं। तो चलिए आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।